Khiladi, Baazigar, Dhadkan, Humraaz, Garam Masala जैसी तमाम हिट फिल्में देने वाले प्रोड्यूसर Ratan Jain अब गुजराती सिनेमा की दुनिया में उतर चुके हैं। वो लेकर आ रहे हैं एक फिल्म डियर फादर। इस गुजराती फिल्म में परेश रावल मुख्य भूमिका में है, डबल रोल में है। Ratan Jain ने पिछले तीन तीस सालों में अपने भाइयों के साथ मिलकर बहुत बड़ी-बड़ी फिल्में बनाई हैं। हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वजह है कि आपने गुजराती सिनेमा में पदार्पण किया है, आप फिल्म लेके आ रहे हैं डियर फादर, और तीस साल बाद आपने क्यों सोचा कि गुजराती सिनेमा में भी कदम रखा जाए?
नहीं, इसका मेन इसकी मेन वजह है परेश जी। मैंने परेश जी के साथ काफ़ी फिल्में की है, बहुत पुराना हमारा एक कनेक्शन रहा है। तो ये एक जो ये फिल्म है डियर फादर, ये परेश जी का एक गुजराती प्ले था, है, और परेश जी ने मुझे इसके बारे में जिक्र किया था कि he wants to make a Hindi film. मैंने बोला परेश जी हम हिंदी ज़रूर बनाएंगे, लेकिन पहले हम गुजराती बनाते हैं इसकी, क्योंकि ये तो मतलब परेश जी के साथ एक नई चीज़ हो जाएगी। हिंदी फिल्म में तो आप रोज़ करते हैं और गुजराती फिल्म आपने कभी, इन्होंने शायद तीस तीस पैंतीस साल पहले कोई गुजराती फिल्म की थी। मतलब गुजराती ऑडियंस, आप खुद गुजराती है, गुजराती ऑडियंस के लिए
उन्नीस सौ आई थिंक बयासी में एक फिल्म की थी, गुजराती फिल्म, उसके चालीस साल बाद वो वापस गुजराती फिल्म कर रहे हैं।
जब वो काफ़ी यंग थे, मेरा कहना है, लेकिन डेफिनेटली उनकी फ़ैन फॉलोइंग पूरे हिंदुस्तान में है, लेकिन गुजराती में बहुत ज़्यादा है गुजरात में। और मैं उनको इतना करीब से जानता कि वो किस कमाल के एक्टर हैं। और ये जो रोल है, ये जो कहानी है, जब मैंने सुनी ना, मतलब ये प्लीज़ कीजिए आप, हम लोग इसको पहले गुजराती में बनाते हैं, वो एग्री हुए एंड इस तरह ये फिल्म बन गई।
तो परेश रावल जी का ये प्रपोजल था, सामने से उन्होंने ही आपको ऑफर किया।
हाँ, आप वैसा सोच सकते हैं। परेश जी ने मेरे साथ डिस्कस किया, हम लोगों ने दोनों ने मिल के सोचा इसको फिल्म बनाते हैं अभी। लेकिन हाँ, डेफिनेटली प्रपोजल तो परेश जी का ही है, बिकॉज ये प्ले भी उनका है, ये डबल रोल में मेन लीड में भी वो है। मैं गुजराती समझता हूँ, बोलता हूँ, लेकिन मैं गुजराती के बारे में इतना ज़्यादा नहीं जानता, क्योंकि एक्टर्स भी सब उन्हीं को करने थे। एक्टर्स, डायरेक्टर ने, डायरेक्टर भी परेश जी ने ही ढूंढ के मुझे दिया कि भाई ये डायरेक्टर ठीक है। मैंने बोला ठीक है, आप जहाँ पे कंफर्टेबल है, मेरा काम है पूरी प्रोडक्शन फैसिलिटी देना और फिल्म को अच्छे से रिलीज़ करना।
आपने खिलाड़ी, बाजीगर जैसी फिल्में अब्बास मस्तान जो डायरेक्टर हैं उनके साथ बनाई, और उन्होंने अपनी करियर की शुरुआत गुजराती सिनेमा से की थी। तो कभी आपको ऐसा ख्याल नहीं आया पिछले तीस सालों में कि चलो मैं भी गुजराती या रीजनल सिनेमा में कदम रखता हूँ और फ़िल्में बनाता हूँ?
नहीं, ऐसे बहुत से डायरेक्टर हैं जो पहले गुजराती फ़िल्म बना चुके हैं। आपका कहना बिल्कुल सही है कि अब्बास मस्तान ने अपना करियर गुजराती से शुरू किया था, पर एक बार हिंदी में आए तो फिर हिंदी छोड़ के गुजराती वापस जाना नहीं करते ज़्यादा करके डायरेक्टर। देखिए, आप परेश जी गुजराती छोड़ के, हिंदी छोड़ के वापस गुजराती फ़िल्म क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये उनका एक अपना एक वो है कि हाँ मुझे गुजराती फ़िल्म करनी है, नॉट फॉर कि मैं ऐसे पैसे कमाऊंगा या क्या है। एक उनका हर एक एक्टर का एक होता है ना, एक्टर का डायरेक्टर का, कि कई बड़े बड़े डायरेक्टर जाके सीधे बंगाली फ़िल्म बना लेते हैं। क्यों? क्योंकि उनको करनी है, एक अलग रीजनल लैंग्वेज ट्राई करनी है। और परेश जी की जो गुजराती है वो तो परेश जी की मातृभूमि है, मातृभाषा है, I am sorry.
हम्म।
तो वो मतलब अब्बास भाई एक बार जब हिंदी में आ गए, मेरे ख्याल से उनकी पहली फिल्म जो थी उसके बाद उन्होंने खिलाड़ी उनकी दूसरी फिल्म थी, तो उन्होंने काफ़ी फिल्में बनाई पर गुजराती कभी नहीं बनाई।
अच्छा। परेश रावल के साथ भी आपने कई हिंदी फ़िल्मों में काम किया है, कई फ़िल्में उन्होंने की हैं, कई रोल्स निभाए, कॉमेडी रोल्स निभाए हैं। आपका फेवरेट पसंदीदा परेश रावल की फ़िल्म और उनका रोल कौन सा होगा आपकी फ़िल्म की अगर बात करें तो?
हाँ, वैसे देखा जाए तो हंगामा, हंगामा राधेश्याम तिवारी उन्होंने प्ले किया था।
हंगामा। हम्म।
बहुत ही बेहतरीन अदाकार हैं वो और बहुत दिल से काम करते हैं। मतलब एक बार अगर उनको एक कैरेक्टर में दे दिया तो वो फिर वो बिल्कुल, इवन मैंने एक फ़िल्म की थी उनके साथ आर या पार, जो केतन मेहता जी ने डायरेक्ट की थी, तो जैकी श्रॉफ, उस फिल्म में ही प्लेड अ कॉप, कमाल का रोल किया था उन्होंने।
हम्म। जैकी श्रॉफ थे उसमें। हम्म।
देखिए उसमें क्या होता है, जब उनको इस फिल्म में भी डियर फादर में भी वो दूसरे रोल में कॉप में है, लेकिन वो क्या करते हैं कि अगर उनको हमने कॉप का रोल भी दिया तो उसमें भी वो ह्यूमर डाल देते हैं कि एक आदमी कॉप होके ह्यूमर ह्यूमरसली कितना सरकास्टिक हो सकता है।
हम्म।
<laughs> वो परेश जी से अच्छा कोई कर नहीं सकता।
अच्छा अच्छा अच्छा। और आपने तो अपनी फ़िल्म की बात बताई ही आर या पार, इसके अलावा परेश रावल की कौन सी कौन से किरदार या कौन सी फ़िल्म आपको बहुत पसंद है?
काफ़ी फिल्में की अभी।
एक तो हेरा फेरी में बाबू भैया तो काफ़ी कल्ट है ही।
हाँ, हेरा फेरी मेरी फिल्म नहीं थी, लेकिन
हाँ, आपकी फ़िल्म नहीं थी, मैं आपकी फ़िल्म के अलावा मैं पूछ रहा हूँ।
ऐसे तो हेरा फेरी तो उनकी लोगों को सबसे ज़्यादा जो याद आता है वो हेरा फेरी ही है, और उसके बाद हंगामा। क्योंकि देखिए परेश जी ने इसके पहले हेरा फेरी के पहले बहुत सी फिल्में की जिसमें उन्होंने नेगेटिव रोल भी प्ले किए, लेकिन उनकी मेन जो पहचान ऑडियंस को जो पसंद आए वो ना, वो हेरा फेरी से, कॉमेडी से।
हम्म। कॉमेडी।
वो कॉमेडी में जितने सेट हो गए। अच्छा, इस फिल्म में डियर फादर में भी ऐसा ही है। अगर लोग सोच रहे हैं कि इमोशनल फिल्म है, नहीं, इसमें सरकाइज़म भी है, कॉमेडी भी है और बहुत अच्छा ह्यूमर है।
हम्म। हम्म। थ्रिल भी है, मिस्ट्री भी है।
हाँ, और ह्यूमर भी है कि वो जब आ, मैं ज़्यादा पता नहीं पाऊँगा, लेकिन फिल्म देखें तो समझेंगे कि आपकी ये कॉमेडी नहीं है, पर बहुत सी कॉमेडी है फिल्म में। <laughs>
हम्म, हम्म, हम्म।
एक सवाल और मेरे मन में आ रहा है कि परेश रावल की की शख्सियत की अगर हम बात करें तो सबसे अच्छी बात उनकी शख्सियत की क्या है? एक्टर तो बहुत उम्दा किस्म के हैं ही वो, उनकी और अगर शख्सियत की बात करें तो क्या आपको बहुत पसंद आता है उनमें?
परेश जी बहुत एक्सक्लूसिव है। <laughs> मतलब हर काम के लिए तैयार नहीं होते, अपनी मर्ज़ी से, हाँ, अपनी मर्ज़ी से फिल्म करते हैं।
चूजी है काफ़ी।
उनको अगर समझ में नहीं आवे कि ये कहानी मेरे बस की नहीं है या मुझे मज़ा नहीं आएगा करने में, तो वो ना बोल देते हैं, सिर्फ पैसे के लिए काम नहीं करते। और जब आपके साथ उनके एक रिश्ते हैं, आपके साथ उनके एक अंडरस्टैंडिंग है, तो उनके साथ काम करना बहुत ईजी हो जाता है। क्योंकि मेरे साथ ऐसा ही है, मैं परेश जी को कुछ भी बोल सकता हूँ, परेश जी मुझे कुछ भी बोल सकते हैं। हम लोग एक दूसरे से इतने करीब हैं, मन की बात बोल सकते हैं, किसी को कुछ छुपाने की ज़रूरत नहीं है। अगर मुझे कोई चीज़ पसंद नहीं है, मैं बोलता हूँ परेश जी ये, वो भी मुझे बोल देते हैं। तो ऐसे काम करने का बहुत मज़ा आता है। और ये कई सालों में जाके बना, ये एक दो फिल्मों में नहीं बनता। तो मैं सोचता हूँ कि, और मुझे बहुत मज़ा आता है।
जी।
हम लोग तो कभी भी फिल्म प्लान करते हो पहले ढूंढते हैं कि इसमें परेश जी का रोल कहाँ है।
अच्छा अच्छा।
फिर ना बने अलग बात है।
अच्छा, आप ढूंढते हैं कि इसमें परेश रावल कैसे फिट हो सकते हैं किसी भी फिल्म में।
हाँ, और वो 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 मेरे बोलने से नहीं करेंगे। जब उनको मुझे लगेगा कि हाँ ये रोल ये करेंगे, ऐसा नहीं है कि मैं बोलूँगा और कर लेंगे, ये रोल इनके लायक है, फिर वो सुनेंगे, बोलेंगे हाँ अच्छा है पर मैं नहीं करना चाहता ये, तो ठीक है कोई बात नहीं, इट्स ओके.
अच्छा अच्छा अच्छा। तो काफ़ी ओपन रिश्ता है, काफ़ी बहुत प्रगाढ़ रिश्ता है, बहुत मजबूत रिश्ता है कि आप लोग एक दूसरे को कुछ भी बोल सकते हैं।
जी। जी जी, और मैं तो जब तक हम हैं, मैं वो तब तक हम एक दूसरे से तो काम करते रहेंगे। बहुत मज़ा आता है करने में।
अच्छा, एक प्रोड्यूसर के नाते मैं आपसे ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि हाल ही में दक्षिण भारत की जो फिल्म थी पुष्पा, उसको हिंदी में डब किया गया, अल्लू अर्जुन उसमें मुख्य भूमिका में थे और ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई। सौ करोड़ का आंकड़ा इसने पार कर लिया। बाहुबली के बाद ये दूसरी फिल्म ऐसी बन गई जो डब वर्जन में सौ करोड़ का आंकड़ा पार किया है। और अब ऐसी बातें की जा रही हैं कि ये हिंदी सिनेमा को निगल जाएगा, हिंदी सिनेमा से आगे निकल जाएगा, ओवर शैडो कर लेगा हिंदी सिनेमा को साउथ की जो फिल्में हैं, क्योंकि बहुत अच्छी अच्छी फिल्में बन रही हैं, उसका क्रेज़ बढ़ रहा है। तो एक प्रोड्यूसर के नाते आप क्या देखते हैं, मतलब आपको ऐसा लगता है कुछ?
आपने बहुत अच्छा टॉपिक निकाला। शायद मुझे भी अब ये लगता है कि साउथ के जो डायरेक्टर्स हैं, प्रोड्यूसर तो हम भी बहुत कुछ करते हैं, अभी भी कर सकते हैं कोई प्रोजेक्ट लाए, लेकिन साउथ के जो डायरेक्टर्स हैं वो थोड़ा फिल्म में ज़्यादा घुसते हैं। कहानी हो, क्या बनाना है, कुछ नया करना है, कुछ हिंदी में थोड़े से मतलब मैं देख रहा हूँ कई दिनों से कि क्या कर रहे हैं हमारे लोग, कई लोग। आपको बायोपिक्स बनाने हैं या आपको तेलुगु और तमिल के रीमेक बनाने हैं, इसके आगे हम बढ़ ही नहीं रहे हैं।
हम्म।
ओरिजिनल सब्जेक्ट्स, ओरिजिनल कहानियाँ, हर आदमी, मोस्ट ऑफ द प्रोड्यूसर्स, जो बड़े प्रोड्यूसर्स हैं, इस चीज़ में लगे हैं कि हम पैसे कैसे कमाएं। सी, एक ज़माने में हिंदी में जो फिल्में बनी कहीं नहीं बनती थी। चाहे आप बड़ी बड़ी फिल्मों की बात करो, मुगल आजम की बात करो, या ऐसी कई फिल्में आई, मैं बोलता हूँ दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे, लेटेस्ट कितनी मेहनत होती है ऐसी फिल्मों पे। लेकिन अब, अब कई एक ज़माने से हमारे यहाँ सिनेमा में फिल्में नहीं चल रही है, बहुत सी, बहुत कम फिल्में चली है।
हम्म।
कई बड़ी बड़ी फिल्में, मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन बड़ी बड़ी फिल्में ज़बरदस्त ओपनिंग ली पहले, लेकिन ओपनिंग के बाद क्या हुआ? क्योंकि अल्टीमेटली जब हम फिल्म देखते हैं तो हमें लगता है ये क्या फिल्म है। तो
आपको क्या लगता है कि क्राउड प्लीजिंग फिल्में नहीं बन रही हैं, दर्शकों जो मसाला entertainment मासी लेवल पे जो फिल्में बनाई जाती हैं उस तरह की फिल्में नहीं बन रही हैं, या बहुत फिल्मों को इंटेलेक्चुअलाइज करने की कोशिश हो रही है, तो जो एक मास ऑडियंस है वो अपने आप को एलियनेटेड पाता है, खुद को अलग पाता है, क्या लगता है आपको?
देखिए, फिल्मों का बिजनेस सिनेमा का मास से ही होगा, वो इंटेलेक्चुअल्स और वो ऑडियंस से आपको फिल्म का बिजनेस बड़ा नहीं होगा। तो ये बिल्कुल सही कहा आपने कि आज क्यों पुष्पा चली, कि उसका मास ऑडियंस है। आज कुछ ऐसी फिल्में हैं जो बड़े-बड़े एक्टर्स है, मैं फिर नाम नहीं लूँगा, लेकिन बड़े एक्टर लेते हैं, पर सिनेमा में जाने की हिम्मत नहीं होती उनकी। वो ये सोच के ओटीटी पे रिलीज़ करते थे कि यार मैंने इसको 30-40 में बनाया, 80 मिल रहा है ना, बेच दो। तो ये क्या है? ये वो मतलब पैशन नहीं है, ये, ये आर्ट नहीं है। तो ऐसा बहुत हो रहा है अभी, और मैं, मैं नहीं सोचता कि मैं ऐसा करूं, मैं कोशिश करता हूं, लेकिन हाँ कभी कर पाता हूं, नहीं कर पाता, अलग बात है। लेकिन फिल्में बननी चाहिए इसलिए कि आप सिनेमा तक ले जाएं और लोग पसंद करें। हाँ, कभी-कभी ऐसा होता है कि कोविड का वक्त था, दो ढाई साल निकल गए, मैंने भी अपनी फिल्म ओटीटी पे रिलीज़ की क्योंकि सिनेमा खुले ही नहीं थे।
हंगामा टू।
हाँ, मैं क-, मैंने, मैंने करीब छः महीने वेट किया, मैं और भी वेट करने के लिए तैयार था, लेकिन नहीं खुले सिनेमा। तो मुझे, मैंने तो सिनेमा सोच के ही बनाई थी, पर अब तो बहुत सी फिल्में ओटीटी सोच के बन रही है। पर ओटीटी सोच के अगर आप बनाते हैं, ठीक है, आप नए एक्टर्स के साथ बनाते हैं, आप उस स्केल की फिल्म बनाते हैं, आप बड़े एक्टर्स के साथ फिल्म बना के ओटीटी पे रिलीज़ करते हैं, मतलब आपका, आपको सिनेमा का ऑडियंस नहीं मिलेगा। ये इसलिए आप करते हैं ना, और तो कोई वजह नहीं है। बट इट्स ओके, ये तो business है।
तो आपको लगता है कि मासेस को ध्यान में रख के ही फिल्म बनानी चाहिए?
अ, अब हमारे कई लोगों ने सोचना ये शुरू किया, एक्टरों ने भी, कि यार मासेस की फिल्म के ज़माने गए, पुष्पा क्यों चलती है, पुष्पा क्यों चलती है? आज भी मासेस की फिल्म है तो कभी भी चलेगी। देखिए फिल्म तो फिक्शन है ना, फिल्म कोई आपको थोड़ी पूछ रहा है कि आप रियल लाइफ की स्टोरी बता रहे हो। फिल्म में तो स्पाइडरमैन चलती है ना,
हम्म।
तो वो क्यों चलती है, उसमें क्या लॉजिक्स है आपके? तो ऐसा कुछ नहीं है। हमको
तो एक आम आदमी जो एक गांव में बैठा हुआ आदमी या छोटे शहरों में या दूर दराज के इलाकों में रहता है, उसे ध्यान में रख के भी सिनेमा को प्रोड्यूस करना चाहिए।
नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता कि आम आदमी और गांव का आदमी और मैं जो शहर में रहता हूँ कि सोच में कोई ज़्यादा फ़र्क है सिनेमा के मामले में। सिनेमा अच्छा होता है, बुरा होता है और कुछ नहीं होता। अगर आपने, आपने बुरी फिल्म बनाई है तो ना गांव वाला पसंद करेगा ना शहर वाला करेगा। फिल्म अच्छी बनानी पड़ेगी और उसके लिए मैं तो प्रोड्यूसर हूँ, मैं डायरेक्टर तो नहीं हूँ। <laughs> मैं, मैं ये परख कर सकता हूँ कि हाँ यार ये कहानी अच्छी लगती है, मैं बनाना चाहता हूँ। इसके आगे मैं नहीं कर पाता, मैं डायरेक्टर नहीं हूँ। लेकिन हाँ, हमारे पास आज कंटेंट की कमी है हमारी इंडस्ट्री में, हिंदी इंडस्ट्री की मैं बात कर रहा हूँ, आज कंटेंट की कमी है। बहुत कम डायरेक्टर्स ऐसे हैं जो मेरे पास आते हैं कि मेरे पास ये कहानी आप बनाइए। मैं जब जाता हूँ कहानी के थ्रू तो मुझे लगता है ठीक है यार क्या है।
चलिए, जाते जाते मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा। आपने तमाम बड़ी फिल्में प्रोड्यूस की हैं पिछले तीस सालों में, आपके आने वाली कुछ हिंदी फिल्मों के नाम अगर आप बताना चाहें, यहाँ पर ABP NEWS के दर्शकों के सामने खुलासा।
हाँ, मैं, मैं देखिए बहुत से लोगों के साथ बहुत से चीज़ें अभी पेपर वर्क चल रहा है, मेरा काम चल रहा है, लेकिन अभी तक वो फिल्में जब तक हंड्रेड परसेंट फाइनलाइज नहीं होती ना, मैंने सात आठ डायरेक्टर साइन किए हुए हैं, उसमें से पाँच छः पे काम चल रहा है ऑलरेडी, एक्टर्स का, कहानी का, डिटेलिंग का, लेकिन वो होएगा तो मैं अनाउंस करूँगा, अब मैं नहीं बोल सकता।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए, ABP NEWS से खास बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया रतन जी।
जी, thank you, thank you so much.
Cameraman Ravi Panchal के साथ RaviJain, ABP NEWS, Mumbai.